हेलो दोस्तों, आज हम लोग AWS में placement group देखने वाले हैं। Placement groups का थ्योरी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इस लिंक पे आकर आप इसको पढ़ सकते हैं अगर आपको पढ़ना है तो। अगर आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर आप इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर आप इस लिंक में आकर इसके ऊपर जरूर से पढ़िएगा। पूरा थ्योरी यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए placement groups का ये टैब है बना हुआ है यहाँ पर, जिसको आप एक्सपैंड करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये देखिए पूरा और थ्योरी पड़ा हुआ है। अगर आप नहीं समय देना चाहते इसमें, because इसमें समय लगेगा ज़्यादा, आपको पढ़ना पड़ेगा, तो आप मेरी बातों को सुनकर भी अच्छा ज्ञान अर्जित कर सकते हैं और एग्जाम और इंटरव्यू में अच्छा काम कर सकते हैं। मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, placement group AWS में क्या होता है, क्यों इसका यूज़ किया जाता है, किस किस तरह के placement group हमें ये यहाँ मिलते हैं, या फिर प्लेसमेंट स्ट्रैटेजीज कौन कौन सी है वह, और किस स्ट्रैटेजी का कब यूज़ करना चाहिए वह मैं आपको बताऊंगा। प्रैक्टिकली क्रिएट करके दिखाऊंगा, डिलीट करके दिखाऊंगा, और इंस्टेंस के साथ इसको कैसे यूज़ किया जाता है वह भी आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। लेकिन उससे पहले समझ लीजिए कि there is no charge for creating a placement group. तो AWS में placement group create करने का कोई भी चार्ज नहीं है। हालांकि जो स्ट्रैटेजीज हैं, यानी कि placement group की जो स्ट्रैटेजीज हैं, वो सभी के साथ काम नहीं करेगी, सभी इंस्टेंस के साथ। आपको हो सकता है कि हायर वर्जन का हायर वेरी हायर वाला वेरिएंट लेना पड़ेगा इंस्टेंस, तभी आप यूज़ कर पाएंगे cluster को या फिर partition को या फिर spread को। तो वह एक अलग बात है, वो आप अपने इसी इंस्टेंस के लिए पैसे देते हैं, ना कि इसको क्रिएट करना। इसको क्रिएट करना फ्री है, बट सभी स्ट्रैटेजी को आप यूज़ कर पाएँ अपने बेसिक इंस्टेंस के साथ, तो वह ज़रूरी नहीं है। तो ये ध्यान में जरूर रखिएगा। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं कि placement group क्या होता है AWS में। AWS placement group एक ऐसा फीचर है जो कि हमें मिल रहा है AWS में, ऐसी बात है। तो AWS placement group एक ऐसा फीचर है जो हमें ये सुविधा देता है कि हम लोग इन्फ्लुएंस कर सकें कि हमारा जो EC2 instance है वह किस तरीके से प्लेस होगा AWS के हार्डवेयर में। यानी कि आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि आप अपने वर्चुअल सर्वर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं एक खास पैटर्न में। और कहाँ ऑर्गेनाइज करते हैं हम लोग, जाहिर सी बात है AWS के डेटा सेंटर में करते हैं। तो AWS के डेटा सेंटर में आप खास तरीके से अपने इंस्टेंस को ऑर्गेनाइज कर सकें या फिर वर्चुअल सर्वर को ऑर्गेनाइज कर सकें, वह चीज़ हम लोग करते हैं किससे, placement group से। यानी कि किस तरीके, किस पैटर्न में आपको करना है, किस स्ट्रैटेजी के साथ आपको करना है, वो हम लोग इसका यूज़ करके करते हैं। क्यों करते हैं? Because अगर आप अच्छा स्ट्रैटेजी यूज़ करते हैं, अगर आप अच्छे तरीके से प्लेस कर पाते हैं, अगर आप placement group का यूज़ करके इसको सही तरीके से यूज़ करते हैं, तो फिर आप जो रिसोर्स ले रहे हैं, चाहे वो हार्ड जो भी आपका रैम हो, जो भी डिस्क वगैरह जो भी कुछ भी हो, उसको आप अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज़ कर पाएंगे, परफॉर्मेंस आपको बेटर मिलेगा और उस रिसोर्स को अच्छे तरीके से आप यूज़ कर पाएंगे और फॉल्ट टॉलरेंस भी आपका बढ़िया हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो। सो, आसान भाषा में placement group एक तरीका है जिसका यूज़ करके आप अपने वर्चुअल सर्वर यानी कि इंस्टेंस को एक स्पेसिफिक पैटर्न में प्लेस करते हैं AWS के डेटा सेंटर में। ओके, सो इतना ध्यान में रखिए। अब इसमें कौन कौन सी स्ट्रैटेजी आपको मिलती है, फिर टाइप ऑफ placement group क्या होता है या फिर placement group की स्ट्रैटेजी क्या होती है, ये पूछा जा सकता है इंटरव्यू या फिर एग्जाम में। तो यहाँ पर लिखा गया है तीन तरह की स्ट्रैटेजी हमें मिलती है, फिर तीन तरह के placement group होते हैं। पहला होता है cluster, जो cluster placement group भी आप कह सकते हैं। दूसरा होता है spread, देन तीसरा होता है partition.
यहाँ ऊपर नीचे लिखा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप तीनों किसी भी ऑर्डर में लिख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं cluster की। तो cluster में क्या होता है कि cluster में ये इस प्लेसमेंट ग्रुप का अगर आप यूज़ करते हैं या फिर इस प्लेसमेंट स्ट्रेटजी का अगर आप यूज़ करते हैं तो इसमें आपको जो इंस्टेंस है वो एक दूसरे के काफ़ी क्लोज प्लेस किए जाते हैं और ये सारे सेम सिंगल ए जेड में होते हैं। ए जेड मतलब अवेलेबिलिटी जोन, जिससे कि सभी के साथ कम्युनिकेशन करना इनके लिए आसान हो जाता है। इससे आपको लो लेटेंसी और हाई परफॉर्मेंस मिलता है। सो, आपको अगर कोई ऐसा काम करना है अपने इंस्टेंस के साथ जिसमें आपको हाई परफॉर्मेंस चाहिए, जैसे कि आपको डेटा एनालिसिस करना हो या फिर हाई परफॉर्मेंस वाला डेटाबेस सेटअप करना हो या फिर आपके मल्टीपल एप्लीकेशन है जो कि एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं जल्दी जल्दी, तो उस केस में आप cluster स्ट्रेटजी का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें spread की, spread placement group या फिर spread प्लेसमेंट स्ट्रेटेजी, इसमें क्या होता है, इसमें strictly place small group of instance across distinct underlying hardware to reduce failure. इसमें क्या होता है, अलग अलग हार्डवेयर में इंस्टेंस को spread किया जाता है जिससे कि आपका फेलियर रेट कम होता है। फिर फेलियर अगर एक हार्डवेयर फेलियर हो गया तो दूसरा hardware as it is running phase में रहता है। सो इसमें हर एक इंस्टेंस को अलग अलग फिजिकल सर्वर पे रखा जाता है या फिर रैक में रखा या फिर नेटवर्क स्विचेस वगैरह में रख के यूज़ किए जाते हैं। तो इसका कब यूज़ करना है, आप इसको तब यूज़ कर सकते हैं जब आप चाहते हैं कि आपका जो अप टाइम हो वो ज़्यादा बेहतर रहे, एक हार्डवेयर फेल हो गया तो दूसरे हार्डवेयर पर उसका असर ना हो। जैसे वेब एप्लीकेशन में या फिर ई कॉमर्स की जो वेबसाइट्स होती हैं उस तरीके के जो वेब एप्लीकेशन होते हैं, अगर एक फेल हो गया तो दूसरा जिंदा है, उससे आपका काम चल रहा है, उस तरीके की सिचुएशन में आप spread का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्रिटिकल वेब एप्लीकेशन है आपका तो वहाँ पर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बहुत क्रिटिकल डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं कि फेलियर पे आपका आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे हार्डवेयर हार्डवेयर फेलियर पे, तो आप फिर spread का यूज़ कर सकते हैं। देन तीसरा है partition, partition प्लेसमेंट स्ट्रेटेजी। इसमें क्या होता है, इसमें इंस्टेंस को लॉजिकल सेगमेंट जिसे कि हम लोग partition किए थे उसमें डिवाइड कर दिया जाता है। तो मैक्सिमम आई थिंक सात में डिवाइड किया जा सकता है। एक partition सात partition में आप डिवाइड कर सकते हैं किसी इंस्टेंस को, और हर एक partition में अपना खुद का रैक होता है और एक partition दूसरे partition से सेपरेट होता है, आइसोलेट किया हुआ रहता है। इसको कब यूज़ किया जाता है, इसको तब हम लोग यूज़ करते हैं जब हमें लार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड सेटअप करना हो, उस वक्त हम लोग इसे यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर आप हडूप या फिर कैसेंड्रा, काफका ये सारी चीज़ यूज़ करते हैं तो आप उसके लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको हाई अवेलेबिलिटी भी प्रोवाइड करेगा और स्केलेबिलिटी भी प्रोवाइड करता है। इसमें अगर एक partition आपका फेल हो गया है तो दूसरा partition आपका कंटिन्यू रहेगा और वो ऑपरेट कर सकेगा और उससे आपका काम हो पाएगा। इसमें आप जैसे डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस अगर आप क्रिएट करते हैं तो आपका वो मल्टीपल partition में कॉपी हो जाता है, फिर एक partition से आपका वो सर्व किया जा रहा है, अगर वो फेल होता है तो दूसरे partition से आपका वो सर्व कर दिया जाएगा। तो इस तरह के सिस्टम के लिए हम लोग partition स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करते हैं। एक मैं आपको एक ओवरऑल एक आइडिया दे देता हूँ जिससे आपको ये और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कि आपको पूछा जाता है इंटरव्यू में कि एक ई कॉमर्स की वेबसाइट है, उसमें बताइए कि आप किस प्लेसमेंट ग्रुप का किस लिए इस्तेमाल करेंगे, यानी कि कौन सा प्लेसमेंट ग्रुप किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो एक लेते हैं किसी भी कंपनी को आप उठा लीजिए, फ्लिपकार्ट उठा, अमेजोन को उठा लीजिए, किसी को उठा लीजिए। मान लीजिए कि कोई से कंपनी नहीं है, हमारी खुद की एक है ई कॉमर्स की वेबसाइट। ई कॉमर्स की वेबसाइट है तो उसमें थाउजेंड्स ऑफ रिक्वेस्ट आते हैं, थाउजेंड्स ऑफ ट्रांजेक्शन होते हैं पर सेकेंड, आप सबको पता है। तो उसमें आपका डेटाबेस भी रीड राइट होता रहता है, आपको लेटेंसी भी अच्छी चाहिए होती है, सारी चीज़ें आपको परफॉर्मेंस भी बेटर होना चाहिए। तो आप इन तीनों का मिक्सचर यूज़ कर सकते हैं, तीनों का कॉम्बिनेशन आप यूज़ कर सकते हैं और तीनों में तीनों से आप सर्व कराएंगे अपने। आप, आप लोगों को पता होगा कि बड़ी सी जो वेबसाइट होती है एप्लीकेशन, वह अलग अलग इंस्टेंस पे चलती है। एक इंस्टेंस पे जैसे हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, एक इंस्टेंस पे सारा कुछ डाल दिया, ऐसा नहीं होता है, अलग अलग इंस्टेंस पे चलता है। तो cluster placement group अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ अपने इस ई कॉमर्स वेबसाइट पे, तो मैं इसमें उसकी, उसको किस लिए यूज़ करूँगा? मैं cluster का यूज़ कर सकता हूँ डेटाबेस सर्वर्स के लिए, जो कि एक, जो कि कम्युनिकेट कर पाएंगे फास्ट तरीके से, तो रीड राइट ऑपरेशन मेरा फास्ट तरीके से हो पाएगा, मेरा ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग स्पीड बढ़िया रहेगा। इस वजह से मैं cluster का यूज़ करूँगा डेटाबेस सर्वर्स के लिए। वेब सर्वर की बात करूँ तो वेब सर्वर्स के लिए मैं यूज़ करूँगा spread. क्यों? क्योंकि अगर एक सर्वर मेरा फेल होता है तो दूसरा सर्वर मेरा कंटिन्यू, कंटिन्यूसली सर्व कर, करता जाएगा, मतलब वेबसाइट हमारा चलता जाएगा, तो इससे डाउन टाइम हमारा कम होगा, अप टाइम हमारा ज़्यादा से ज़्यादा बना हुआ रहेगा। Then partition strategy का मैं यूज़ करूँगा कैशिंग के लिए, जैसे मुझे रेडिस अगर यूज़ करना है तो उसके लिए मैं partition का यूज़ करूँगा। सो दोस्तों, अभी तक जो आपने देखा सुना, ये <laughs> देखा सुना, ये सब था क्या थियोरेटिकल नॉलेज। यहाँ पर आप जाएंगे प्लेसमेंट स्ट्रैटेजी में तो आपको इमेज के थ्रू समझाया जाएगा कि एक एजेड में सारे होते हैं जो कि आपका cluster है, और अगर आप यहाँ नीचे आते हैं तो partition में आपको कुछ इस तरीके से partition करके दिया जाता है, और spread में जाएंगे तो आपको इस तरीके से spread करके मिलता है, मतलब अलग अलग हार्डवेयर इसमें रहता है। तो इसको पढ़ सकते हैं और भी आपको बेहतर जानकारी मिलेगी, बट हमारे लिए इतनी जानकारी थी जो मैंने आपको अभी बताई। अब इसको करते हैं क्लोज और आते हैं AWS में मैंने लॉगिन करके रखा हुआ, आप लोग देख सकते हैं I am user के साथ मैंने एक लॉगिन किया हुआ है। अभी हमें देखना है कि कैसे क्रिएट करते हैं placement group. इसके लिए हमें जाना है किसी भी कहीं भी जाइए सर्विसेज में जाकर आप EC2 में जा सकते हैं, या फिर हम लोग सिंपली क्या कहते हैं ऑल सर्विसेज के यहाँ नहीं, हमें जाना है इसमें EC2 में क्लिक करता हूँ मैं, और किसी में चले जाइए डैशबोर्ड। बेसिकली हमें EC2 के डैशबोर्ड पे आना है, तो मैं EC2 के डैशबोर्ड पर हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे आपको दिखेगा नेटवर्क एंड सिक्योरिटी में placement groups, यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ कोई भी placement group मेरा क्रिएट नहीं है। मैं यहाँ पर क्रिएट placement group में क्लिक करके और यहाँ क्या नाम रखना चाहते हैं, जिसे आप पहले तो स्ट्रैटेजी चूज़ कीजिए, प्लेसमेंट स्ट्रैटेजी क्या रखना चाहते हैं, मैं cluster चूज़ करता हूँ पहले, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ माई cluster, ऐसे लिख दिया। आप कोई भी नाम रख, रख लीजिएगा, अपने मे बी इंस्टेंस के बेस पे रखना चाहेंगे या फिर जो भी आपका स्ट्रैटेजी रहेगा उसके बेस पे आप इसको रखिएगा। रखने के बाद आप टैग ऐड करना चाहते हैं तो टैग ऐड कर सकते हैं। अगर सिंपली क्रिएट ग्रुप में क्लिक कीजिए, ये क्रिएट करना फ्री है तो कोई इसका आपको पैसा देना नहीं पड़ेगा अकॉर्डिंग टू डॉक्यूमेंटेशन जो मैंने आपको दिखाया था। सो ये आपने एक क्रिएट कर लिया ग्रुप ने माई cluster के नाम से, ये स्ट्रैटेजी cluster है। इस तरीके से एक और क्रिएट कर सकते हैं आप, जिसमें आप स्ट्रैटेजी चूज spread, और यहाँ पर मैं करता हूँ माई spread लिखा, यहाँ पर spread लेवल क्या होगा आपको determine how placement group spread instance you can only use host level spread placement group on outpost. यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं, एक होता है रैक जिसमें नो रिस्ट्रिक्शन है और दूसरा था होस्ट जिसमें आप आउटपोस्ट ओनली करते हैं। हम लोग रैक में रहते हैं और सिंपली क्रिएट ग्रुप में क्लिक करेंगे तो हमारा एक cluster और दूसरा spread, दो हमारे स्ट्रेटेजी क्रिएट हो चुके हैं। इसी तरीके से एक और क्रिएट करते हैं, क्रिएट में क्लिक किया और यहाँ पर मैं करूँगा माई partition, मैंने माई partition किया, यहाँ पर partition आप सेलेक्ट कर लीजिए। देखिए partition लिखा हुआ है और कितने partition, नंबर ऑफ partition आप कितना चाहते हैं, choose the number of partition to create in this placement group. आप वन से लेकर सेवन तक partition क्रिएट कर सकते हैं। मैं सिंपली करता हूँ इसमें दो टैग देना नहीं है, क्रिएट ग्रुप में क्लिक कर दें और ये तीन हमने क्रिएट कर लिया पार्टी placement group strategy, ये क्रिएट कर लिया। ये क्रिएट करने के बाद अभी तो हमने क्रिएट किया, क्रिएट करने के बाद आप चाहें तो इसको आप डिलीट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ एक्शन में, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं टैग को। तो ये सारे काम तो बहुत ईजी हैं, डिलीट वगैरह का काम मैं आपको दिखा नहीं रहा, बट आप इसको कर सकते हैं। इसको यूज़ कैसे करना है अपने इंस्टेंस में, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा इंस्टेंस में और यहाँ पर कोई इंस्टेंस है, कोई इंस्टेंस नहीं है तो यहाँ पर लॉन्च इंस्टेंस में क्लिक करते हैं और एक नया इंस्टेंस बनाते हैं। जैसे मैं यहाँ पर बना रहा हूँ माई वेब, नहीं बस ऐसे लिखते हैं माई इंस इंस्ट माई इंस्ट लिख दिया, बस इतना ही इसका नाम रखा हुआ है। और यहाँ पर ये अमेजोन लिनक्स अगर हम लोग यूज़ करते हैं जो कि फ्री टीयर में आपको दिख रहा होगा, और यहाँ से आप जाइए, ये आर्किटेक्चर आपको दिखेगा, इंस्टेंस टाइप आपको ये दिख रहा है, ये सारी चीज़ें ठीक है। की पेयर आपको दिखेगा, नेटवर्क सेटिंग में आपको यहाँ पर दिखेगा, नेटवर्क सेटिंग जो क्रिएट सिक्योरिटी को भी आप एग्जिस्टिंग यूज़ कर सकते हैं, सिक्योरिटी ग्रुप तो यहाँ पर मेरा होगा ये वाला, तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। आप नया क्रिएट कर सकते हैं, सब मैंने पहले बताया तो मैं अभी दोबारा से रिपीट नहीं कर रहा। यहाँ पर क्या कॉन्फ़िगर स्टोरेज और फिर एडवांस डिटेल में आप आइए और यहाँ पर आपको मिलेगा देखिए ज्वाइन डायरेक्टरी, ये सब हमने देखा हुआ है। आपको सिंपली क्या करना है, नीचे आना, यहाँ पर placement group करके यहाँ पर मिलेगा, देखिए placement group, यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं, सेम वहीं पर ही आपको रिडायरेक्ट करेगा या फिर क्रिएट करने का मौका देगा। तो मैंने पहले से क्रिएट करके रखा हुआ है तो हमें ये नहीं करना, हमें सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें तीनों अपने दीजिए, माई cluster, माई partition और माई spread. कौन सा आप यूज़ करना चाहते हैं? मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ माई cluster यूज़ करना, तो मैंने ये यूज़ किया। यहाँ पर ये E B S optimization instance disable दिख रहा है और यहाँ पर आप इसको लॉन्च कर सकते हैं। बाकी सारे सेटअप्स करने के बाद आप इसको लॉन्च कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। यहाँ पर ऊपर में देखिएगा इंस्टेंस में जाके एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा कि कहीं आपका ये फ्री टीयर आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा। और आप सिंपली लॉन्च इंस्टेंस पे क्लिक करेंगे तो आपका ये जो इंस्टेंस होगा ये इस placement group के साथ प्लेस होकर क्रिएट होगा। अब कि कौन किसके लिए, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो मैं दोबारा से उसको रिपीट नहीं कर रहा। उसके बाद आप चाहें तो यहीं से सिलेक्ट कर सकते हैं spread को, तो spread में क्लिक किया तो ये फिर spread placement strategy use करते हुए आपको क्रिएट करके देगा। Then तीसरा हमारा है partition, जिसमें partition जब आप सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर मिलता है नंबर ऑफ partition टू, जिसमें आप यहाँ पर टारगेट partition में क्लिक करके और टारगेट कर सकते हैं कि कौन से partition में आपको करना है, वन में या टू में, तो आप चूज़ कर लीजिएगा। वैसे वन में करना तो वन, और सिंपली लॉन्च इंस्टेंस में क्लिक कर दीजिए। ओके, सो ये है तरीका और आप इनका इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं क्रिएट करके नहीं दिखा रहा बिकॉज अननेसेसरी वो हो जाएगा, लेकिन क्रिएट करने का तरीका बिल्कुल यही है और कुछ खास इसमें है नहीं। कभी-कभी आपको ये देखना पड़ेगा कि आप जो इंस्टेंस सेलेक्ट कर रहे हैं उस पर ये आपको मिलता है या नहीं मिलता, वो आपको बता देगा जब आप क्रिएट करेंगे तभी कि आपको दूसरा सेलेक्ट करना पड़ सकता है। सो ये है दोस्तों कि placement group क्या होता है और इसका कैसे इस्तेमाल करना होता है। अभी हम लोग अगर वापस से चलते हैं इसमें, मैं अगर यहाँ पर आता हूँ इस placement group में कहाँ चला गया भाई, ये placement groups. तो डिलीट करने की बात करें तो आप माई cluster जैसे मुझे ये सिलेक्ट किया मैंने, सिलेक्ट करने के बाद एक्शन में आना, यहाँ से डिलीट में क्लिक कीजिए और फिर confirm to confirm delete type delete in the field, आप डिलीट यहाँ टाइप करेंगे, कॉपी होता है क्या, कॉपी भी हो जाता है। तो डिलीट हमने लिखा, फिर डिलीट में क्लिक कीजिए और यह डिलीट हो जाएगा। इसी तरीके से आप इसको भी डिलीट कर सकते हैं, सभी को आप डिलीट कर सकते हैं। अगर आप डिलीट करना चाहें तो डिलीट करते रहिए और ये आपका डिलीट हो जाएगा। माफ़ कीजिएगा, यहाँ नहीं क्लिक करना, एक्शन में डिलीट में क्लिक कीजिए और ये आपका डिलीट। सो इसमें ज़्यादातर करके थ्योरी था बिकॉज आपको समझना है कि कौन सा स्ट्रेटेजी कब यूज़ होता है, कौन सा स्ट्रेटेजी क्या कहता है, वो आपको थ्योरेटिकली समझना है। प्रैक्टिकली किसको यूज़ करने का तरीका बहुत ही सिंपल है जो मैंने आपको दिखा, और इसमें कुछ खास है नहीं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये placement group अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।